सम्विधान दिवस पर पोलिस ओफिस पर जवानों वा करमचारियों को एसकी साउथ अरूल कुमार सिंग द्वारा सम्विधान की शपत दिलाई गई उन्होंने कहा कि भारतिय सम्विधान स्वतंत्र आंदोलन के सफलता का ही पडिराम है या सम्विधान हम सभी के द्वारा सनरक्षित, पुश्पित, पल्लवित होना चाहिए हम सभी का परमदाइत्व है कि सम्विधान की सम्प्रबुध्ध सर्वोच्ता को बनाए रखने के लिए ततपर रहें उन्होंने शपत दिलाते हुए कहा कि हम भारत के लोग भारत को एक संपूल, प्रभुत्व, संपन, समाजवादी, पंत, निर्पेक्ष, लोगत, अंत्रात्म, गलराज बनाने के लिए उसके समस्तर नागरिकों को समाजिक, आर्थिक और राजनियतिक न्याए विचार, अभिवैक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतन्ता, प्रतिस्ठा और अवसर की समताप्राप्त कराने के लिए तथा उन सब में व्यक्ति की गरिमा और रास्त की एकता और अखंता सुनुशित करने वाली बंदुता बढ़ाने के लिए दिर्ड संकल्प लेते हैं इस मौके पर सीयो के अमपेर गंज अजे कुमार सिंग सहित अनपुलस कर्मी मौजूद रहें इस संबन में गुरकपुर नियूज से बात करते हुए एसपी साउथ और उरकुमार सिंग ने कहा समाजवादी, पंख निरपेट्स, लोग कंतरात्मक गड़राजी, सामाजिक, आर्थिक, और राजमेटिक लियाई, और राष्ट की एकता, और अखंड़ता, सुनिशित करने वाली बंदुता, 26 नुबंबर को संबिधान दिवस के रूप में पूरे भारत वर्ष में मराया जाता है, आज के दिन भारती संबिधान की प्रस्तावना, जिसे इस संबिधान की आत्मा कहा जाता है, उसी प्रस्तावना को सभी पुलिस कर्मियों ने संकल्प के रूप में, सपत के रूप में आज फिर से उसका वाचन करके उस संकल्प को दोहराया है,